सोनिपत के बरोदा में नव नियुक्त विधायक ने आज मंगलवार को अपना पद भार ग्रहन कर लिया है आपको बता दे कि चंडीगड में आयोजित समारोह में हरियाना विधान सभा के स्पीकर ग्यांचंद गुपता ने उन्हें शपत दिलवाई इस दोरान उन्होंने शपत लेते हुए कहा कि मैं भारत के सम्विधान के प्रती निष्ठा और वफादारी रखूंगा उनके शपत लेने के बाद कारे करताओं वा अन्य गण्मानने लोगों ने लड्डू बाट कर खुशी का इजहार किया इस दोरान कारे करताओं ने उन्ह मैं भी दीदवारा स्थापीद भारत के सम्विधान के प्रती सर्दा और निष्ठा रखूंगा भारत की पर बुलता तथाकंडता को बनाए रखूंगा पता जिस पद पर में गरन करने वाला हूं उसके करत्रोंगा सर्दा पुरोग में भादरूंगा करने वाला हूं उसके करत्रोंगा सर्दा पुरोग में भादरूंगा कर लोगों ने सबी प्रणों को हर सारे हथकंडों को नकारते हुए विशवास व्यक्त किया कॉंगेस पार्टी में चोदी उपेंदे सिंहुडा जी नेति तुमें बाई इंदुराज में सब में विश्वास व्यक्त किया ये हर्याने की राजनीती में परिवर्तन का बिगुल बरोदावासियों ने बजानेया काम किया है और जिस तरीके से हर वर की सरकाह से तरस्त है किसान नौजवान गरीब आदमी हर वर की लड़ाई लड़ने के लिए ये जनादेश मिला है हम लोगों को कॉंगेस पार्टी को और हम लोग इस जनादेश को समझते हुए हर वर की लड़ाई लड़ेंगे सरकार नाकारा जो सरकार है इसके खिलाब हर्याने कोने-कोने में जाके ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें हैंने वाल सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें